आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा tribhuj class 10। आप देख रहे हैं हाई स्कूल प्राथमिक गणित टू दास गुप्ता प्रसाद ठाकुर के द्वारा लिखा गया है, bharti bhawan Class 10। इसी का मैं आपको त्रिभुज प्रश्नावली वन के का क्वेश्चन नंबर टेन का आज की इस वीडियो में बहुत ही इजी तरीके से मैं आपको solution कराऊंगा। तो चलिए मैं आपको क्वेश्चन नंबर टेन दिखाता हूं और उसे solution करता हूं। तो क्वेश्चन नंबर टेन यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर टेन कह रहा है कि आधारभूत अनुपातिक प्रमेय से, आधारभूत अनुपातिक प्रमेय के प्रयोग से सिद्ध कीजिए कि त्रिभुज की एक भुजा के मध्य बिंदु से एक अन्य भुजा के समांतर खींची गई रेखा तीसरी भुजा के तीसरी भुजा को समद्विभाजित करती है। यह आपका क्वेश्चन है, आपके बुक में भी क्वेश्चन होगा। थोड़ा सा यहाँ पर समद्विभाजित गलत लिखा गया है तो क्वेश्चन है, क्वेश्चन से कोई रिलेटेड नहीं है आपको, क्वेश्चन तो बुक में ही रहेगा और ऐसे भी एग्जाम में आपको दिया रहेगा। थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है तो आप मैनेज कर लीजिएगा। तो चलिए हम इसे solution करते हैं। क्वेश्चन आप पढ़ लिए होंगे। तो क्वेश्चन पढ़ने के बाद सबसे पहले जो कह रहा है कि सिद्ध कीजिए कि त्रिभुज की एक भुजा के मध्य बिंदु से, क्या है मध्य मतलब होता है बीच से, एक अन्य भुजा के समांतर खींची गई रेखा तीसरी भुजा को समद्विभाजित करती है। हम यहाँ पर फिगर बनाएंगे, सबसे पहले त्रिभुज का फिगर बनाएंगे। तो चलिए हम त्रिभुज का फिगर बनाते हैं। त्रिभुज का तो देखिए त्रिभुज हम बना लिए हैं। अब इसका नाम हमें देना है, तो ये हो गया ए आपका हो जाएगा, ठीक है, ये आपका बी हो जाएगा और ये आपका सी हो जाएगा और ये आपका डी रहेगा, ठीक है, डी है, ठीक है, डी है। एक मिनट हम इसे सही कर दें। चलिए यहाँ पर हम डी लिख देते हैं, ठीक है, और ये आपका ई हो जाएगा, ठीक है। ऐसा फिगर आप बना लीजिएगा, ठीक है। अब जो हम यहाँ पर करेंगे कि मान लिया कि त्रिभुज एबीसी की भुजा एबी का मध्य बिंदु डी है। क्या है, मध्य बिंदु एबीसी की भुजा एबी का, एबी का मध्य बिंदु डी है, ठीक है ना। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसीलिए एडी बराबर क्या हो जाएगा, एडी बराबर जो हो जाएगा वो डीबी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये दोनों मध्य बिंदु है और जब मध्य बिंदु रहता है तो एडी बराबर डीबी या एई बराबर ईसी हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ डीई जो है वह समांतर है बीसी का, तो सिद्ध करना है कि एई बराबर ईसी। यहाँ पर क्या है, डीई जो है वह समांतर है बीसी का, और इस तरह से हमें सिद्ध क्या करना है, तो सिद्ध करना है कि एई बराबर ईसी, एई बराबर एई बराबर ईसी हमें सिद्ध करना है, ठीक है। ये सिद्ध करना है, तो हम सिद्ध करने के लिए थेल्स प्रमेय का हेल्प लेंगे। थेल्स प्रमेय का थ्योरम जो होता है उसका हम यूज करेंगे। एडी बटा डी बी बराबर ए बटा ई सी होता है, यह थेल्स प्रमेय का थ्योरम ही है। तो हम इसे क्या करेंगे, इस थ्योरम के आधार पर इसे करेंगे। तो सबसे पहले हम इसे साफ कर लेते हैं और आपको आगे का प्रोसेस बताते हैं। तो आगे का प्रोसेस देखिए यहाँ पर आपको दिखा रहे हैं।
तो थेल्स प्रमेय कर रहा है। अब देखिए यहाँ पर क्या कर रहा है कि AD बराबर जो है वो DB है, यानी जहां जहां पर AD है वहां पर हम DB रख सकते हैं। तो AD यहाँ पर आप देख रहे हैं, तो AD बटे DB, तो हम इस AD की जगह क्या रखेंगे, DB रखेंगे। तो क्या हो जाएगा, DB बटे DB बराबर इधर क्या हो जाएगा, अब देखिए AD DB बटे DB, DB बटे DB। अब हमको यहाँ पर क्या करना है कि AE बराबर EC हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए कि AD बराबर DB है, तो यहाँ पर जो है हमारा ये हो जाएगा AE हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा आपका, ये आपका AE रहेगा। तो हम यहाँ पर A और E ही टाइप करेंगे, AE बटे EC। अब क्या हो जाएगा कि ये DB से DB एक मर्तबे कट जाएगा, कितना मर्तबे कटेगा, एक मर्तबे, तो एक मर्तबे एक बटा एक। अब हम तिरछा तिरछी से गुना करेंगे, तो EC को अगर हम वन से गुना करें, इस EC को नीचा वाला EC को वन से गुना करेंगे तो EC रह जाएगा, और AE को वन से गुना करेंगे तो AE रहेगा। इस तरह से यहाँ पर क्या हो जाएगा, AE बराबर EC। तो ये जो क्वेश्चन था आपका दसवें नंबर कि आधारभूत अनुपातिक प्रमेय के प्रयोग से सिद्ध कीजिए कि त्रिभुज की एक भुजा के मध्य बिंदु से अन्य भुजा के समांतर खींची गई रेखा तीसरी भुजा को समद्विभाजित करता है। फिगर आपको यहाँ पर बना दिए हैं, यहाँ पर हमें मान लेना है और क्वेश्चन में दिया हुआ है कि AD बराबर DB होता है जब यहाँ पर मध्य बिंदु रहेगा तब। तो सिद्ध करना है कि AE बराबर EC, हम यहाँ पर AD बटे DB बराबर AE बटे EC थेल्स प्रमेय से यूज किए हैं, और AD बटे DB यानी जहां जहां पर AD है वहां पर DB रखेंगे तो DB बटे DB बराबर हो जाएगा AE बटे EC, ठीक है। AE बटे EC समीकरण एक से आप मान सकते हैं, और DB बटे DB जब कट कर एक आएगा तो एक बटे एक बराबर हो जाएगा AE बटे EC, और इस तरह से AE बराबर EC सिद्ध हो गया। वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन में ऑल बेल नोटिफिकेशन जरूर कीजिएगा।